नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मध्य प्रदेश की इस विशेष खेल श्रृंखला में, स्पोर्ट्स सीरीज में। आज हम लोग बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश खेल में जो विशेष पुरस्कार दिए जाते हैं उनके बारे में, ठीक है। तो बेहद इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है आज की, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा, हमें काम आएगी। देखें दोस्तों, हम मध्य प्रदेश में खेल पुरस्कार अवार्ड जो भी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा हमारे यहाँ के खेल या खिलाड़ियों को और कोचेस को या प्रशिक्षक, प्रशिक्षकों को दिए जाते हैं, इन सब के बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से याद रखेंगे मध्य प्रदेश खेल पुरस्कार में हमें पढ़ना क्या है। तो आप सबसे पहले याद रखें, जनरली जो प्रश्न हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं कि पहला प्रश्न पूछा जाता है विक्रम पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था। पहला प्रश्न जो एग्जाम में <clears throat> कई बार पूछा गया इस तरह के प्रश्न कि मध्य प्रदेश में सबसे पहले खेल पुरस्कार में सबसे पुराना कौन सा है, तो भी आप बताएंगे विक्रम खेल पुरस्कार है। कब से शुरू किया गया? 1990 से, 1990 से। कब से? 1990 में मध्य प्रदेश सरकार ने एक खेल पुरस्कार की शुरुआत की थी और यह खेल पुरस्कार का नाम क्या है, तो विक्रम खेल पुरस्कार। अब देखना दोस्तों यहां से और क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। जैसे पहला प्रश्न बनेगा कि 1990 में इस खेल पुरस्कार की जब शुरुआत की गई थी उस समय तत्कालीन मध्य प्रदेश के सीएम साहब कौन थे, तो आप आंसर करेंगे इनका नाम था सुंदरलाल पटवा। क्या? सुंदरलाल पटवा, ठीक है, सुंदरलाल पटवा। ये बात आप याद रखेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछ सकता है। दूसरे पुरस्कार की यदि हम लोग बात करते हैं तो <clears throat> ये पुरस्कार है अगला एकलव्य पुरस्कार। और एकलव्य पुरस्कार की दोस्तों शुरुआत होगी, स्टार्टिंग हुई आपकी 1994, 1994 से। कब? 1994 में आपके इस खेल की पुरस्कार, इस खेल पुरस्कार की शुरुआत की जाती है 1994 में। अब इसी के साथ साथ यह पुरस्कार, यह पुरस्कार ये है, ये दोनों पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाता है। यह पुरस्कार किसको दिया जाएगा, तो आप बताएंगे यह पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाता है। ये बात आप याद रखेंगे, किसको दिया जाएगा? खिलाड़ियों को दिया जाता है। अब दोस्तों एक बात समझना, इस पुरस्कार के लिए जो खिलाड़ी होना चाहिए उसकी 21 वर्ष की आयु पूर्ण होनी चाहिए। कितनी? 21 वर्ष की आयु पूर्ण होनी चाहिए, या ऐसा कहें 21 वर्ष से अधिक उम्र ना हो, है ना, 21 वर्ष से अधिक ना हो, ऐसा भी याद रख लो कि एकलव्य पुरस्कार के लिए कम से कम उम्र 21 वर्ष, 21 से ज्यादा है तो वो एलिजिबल नहीं है। और इनके लिए याद रखेंगे ये 21 प्लस, <clears throat> ठीक है ना। इसमें आप एक बात और याद रख सकते हैं, 31 मार्च तक वो 21 साल से अधिक की उम्र उनकी ना हुई हो, ऐसे खिलाड़ियों को आप एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित कर सकते हैं। तो विक्रम पुरस्कार 1990, एकलव्य पुरस्कार आपका 1994, 1994, ये दोनों पुरस्कार खिलाड़ियों को दिए जाते हैं, ये बात हम यहां से याद रखेंगे। तीसरे पुरस्कार की बात करेंगे तो तीसरा पुरस्कार इंपॉर्टेंट रहेगा विश्वामित्र पुरस्कार। यह पुरस्कार दोस्तों कोच को दिया जाता है।
जिस खिलाड़ी को ट्रेंड किया गया यानी कि प्रशिक्षक को दिया जाता है, प्रशिक्षक को दिया जाता है, ये बात याद रखेंगे। और इन दोनों पुरस्कार की शुरुआत एक ही वर्ष होगी 1994 उन्नीस सौ चौरानवे में, है ना, ये बात आप याद रखेंगे। तो तीन पुरस्कार हो गए, विक्रम पुरस्कार 1990, आपका एकलव्य पुरस्कार और आपका विश्वामित्र पुरस्कार, ये दोनों एक ही वर्ष के हैं 1994। आगे चले, अगला पॉइंट समझते हैं। तो आप याद रखेंगे यहाँ पे अगला पुरस्कार है आपका प्रभास जोशी पुरस्कार। हम लोग सब जानते हैं प्रभास जोशी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ये मलखम्ब खेल में दिया जाता है। कब से शुरू हुआ है? 2013 से शुरू हुआ है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगले पुरस्कार की यदि हम लोग बात करेंगे तो अगला पुरस्कार है लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। क्या अगला पुरस्कार है? लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। यह खिलाड़ियों को लगातार किसी खेल में 15 वर्ष से अधिक समय देने या इतना समय लंबा समय दिया हो, 15 वर्षों तक का समय दिया है, तो ऐसे खिलाड़ियों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से। ठीक है, और इसकी शुरुआत कब हुई थी तो बता देंगे 2002 से इस पुरस्कार की शुरुआत होती है। तो आपने कौन कौन से पढ़े? आपने पढ़े विक्रम पुरस्कार। विक्रम पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों 1990, 1990, यानी कि विक्रम का जन्म कब हुआ? 1990 में हुआ। एकलव्य और विश्वामित्र, एकलव्य और विश्वामित्र ये दोनों गुरु शिष्य हैं, या एक साथ आएँगे, याद रखना। ये एकलव्य और विश्वामित्र दोनों गुरु शिष्य हैं, एक साथ आएँगे, इनका वर्ष याद रखेंगे 1994। ठीक है, और प्रभास जोशी पुरस्कार पूछेगा 2003। ठीक है, आपसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पूछेगा 2002। ये आपको वर्ष याद रखना है जो हमसे एग्जाम में पूछेंगे प्रश्न यहां से। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, अगली बात समझिएगा, हम लोग बात करने वाले हैं विक्रम पुरस्कार के बारे में, जो मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार है, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार आप कह सकते हैं विक्रम पुरस्कार। तो अब जरा समझना, विक्रम पुरस्कार की शुरुआत आपको याद है? विक्रम पुरस्कार की शुरुआत कब हो रही है? 1990 में हुई थी। कब? 1990 में हुई थी, ये बात याद रखेंगे। यह पुरस्कार मध्य प्रदेश के मूल खिलाड़ियों को ही दिया जाएगा, मूल निवासियों को ही दिया जाएगा, ये बात याद रखेंगे, मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों को ही दिया जाएगा। ऐसा नहीं कोई हरियाणा का, झारखंड का, अन्य किसी राज्य का खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करके आपके राज्य से आकर के यह मेडल या यह अवार्ड जीत जाए, ऐसा नहीं होगा, है ना, ये बात याद रखेंगे। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार है, ये तो हम लोग जानते ही हैं। दूसरी बात याद रखेंगे, 2020 में 10 खिलाड़ियों को विक्रम पुरस्कार प्रदान किया गया। <clears throat> 2020 में कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा तो आप बताएंगे 10 खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा हमारी एग्जाम के हिसाब से। अब हम लोग कुछ नए नए प्रश्न भी देखेंगे कि कुल कितने आवेदन प्राप्त हुए हैं, ठीक है, और कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है। तो कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया ये आपके सामने है, 10 खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है। अगली बात जरा समझिएगा, <clears throat> यह किन या किस खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया जा सकता है, तो आप बताएंगे कि किसी भी खिलाड़ी ने 5 साल में, पाँच वर्षों में कम से कम दो वर्षों तक, पाँच वर्षों में याद रखो, या आप याद रखेंगे लगातार दो वर्षों तक किसी राष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय स्तर पे, किसी नेशनल या इंटरनेशनल इवेंट में या खेल के प्रोग्राम में शामिल हुए हों और बेहतर प्रदर्शन किया हो, तो ऐसे खिलाड़ियों को आप दे सकते हैं। पाँच से दो वर्ष याद रखो, या कम से कम दो वर्षों तक लगातार नेशनल या इंटरनेशनल स्तर की किसी भी खेल कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं और बेहतर खेल प्रदर्शन दिखाते हैं, तो ऐसे खिलाड़ियों को आप क्या कर सकते हैं, विक्रम अवार्ड से सम्मानित कर सकते हैं। अब जरा समझना, आपसे पूछे इस पुरस्कार की धनराशि कितनी है, तो इस पुरस्कार की दोस्तों धनराशि एक लाख रुपए हुआ करती थी, लेकिन अब कितनी है, दो लाख रुपए कर दी गई है। ये बात इंपॉर्टेंट रहेगी। आपसे पूछेगा वर्तमान में इस पुरस्कार की धनराशि बताओ, तो दोस्तों हम लोग दो लाख रुपए बताएँगे। कितना बताएँगे, दो लाख रुपए है। यानी कि विक्रम अवार्ड या विक्रम पुरस्कार की जो धनराशि है वो कितनी है, दो लाख रुपए है। शुरुआत कब हो रही है, तो आप बताएँगे नाइनटीन नाइनटी, उन्नीस सौ नब्बे। ये बात हम यहां से याद रख लेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा अगली बात समझिएगा। आप यहां से याद रखेंगे दो हज़ार तेरह से पहले, अब देखो धनराशि पुरस्कार राशि जो है उसमें बदलाव कैसे कैसे हुआ था। दो हज़ार तेरह से पहले कितनी धनराशि दी जाती थी, थी पचास हजार रुपए दिए जाते थे, लेकिन दो हज़ार तेरह के बाद धनराशि बढ़ा दी गई, डबल कर दी गई, सीधे पचास हजार से एक लाख रुपए कर दी गई। और अब देखेंगे दो हज़ार इक्कीस से एक लाख से बढ़ा करके दो लाख रुपए कर दी गई है। ये आपकी वर्तमान की पुरस्कार राशि है विक्रम अवार्ड की। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब देखो एक वर्ष में हम कम से कम कितने खिलाड़ियों को विक्रम अवार्ड से सम्मानित कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। या ऐसा कि 20, 50, 10, 12, 15 कितने लोगों को दे सकते हैं, ऐसा प्रश्न हमसे पूछा जाएगा तो आप बताएँगे एक वर्ष में अधिकतम 12 खिलाड़ियों को आप विक्रम पुरस्कार से क्या कर सकते हैं, सम्मानित कर सकते हैं। ये बात हम यहां से याद रखेंगे, ठीक है। कितने तो बताएँगे 12 खिलाड़ी। और दो हज़ार इक्कीस में या आप कहें दो हज़ार इक्कीस में कितने, 20 में कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया, दो हज़ार बीस में कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया, तो 10 खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। अगली बात को समझना कि आपने यानी कि आपके पास कुल आवेदन कितने आए थे, तो आप बताएँगे हमारे पास कुल प्राप्त आवेदन की संख्या कितनी थी, 95, यानी कि 95 खिलाड़ियों को या उनके कोच को या कुछ संस्थानों को ऐसा लगता है कि इस <clears throat> खिलाड़ी को विक्रम अवार्ड या विक्रम पुरस्कार मिलना चाहिए, लेकिन उनमें से सिलेक्ट कितने होते हैं, तो आप बताएँगे 10 सिलेक्ट किए गए थे, है ना। अगली बात देखें, अब देखो कि यह जो पुरस्कार है वह कितने वर्गों में विभाजित है, विक्रम खेल पुरस्कार कितने वर्गों में विभाजित है, क्योंकि खेल तो कई प्रकार के होते हैं, तो आप बताएँगे कि छह जो खिलाड़ी ऐसे छह होते हैं जो व्यक्तिगत या इंडिविजुअल खेल रहे होते हैं। जैसे आप बताएँगे, जैसे आपने बात की फेंसिंग की, आपने बात की किसके बारे में, आप बात करें जैसे <clears throat> तीरंदाजी, मलखंब, इस तरह के जो सिंगल प्लेयर गेम होते हैं वहां पर उनको कहते हैं हम लोग इंडिविजुअल पुरस्कार। इंडिविजुअल गेम में दिया जाता है तो छह खिलाड़ियों को दिया जाता है। और दलीय खेल, दलीय मतलब जैसे हॉकी हो गया, ठीक है, आपका खो खो हो गया, ठीक है, ऐसे टीम वाले खेलों को हम कितने खिलाड़ी या कितनी टीम को सेलेक्ट कर सकते हैं? तीन अवार्ड उनको दिए जाते हैं, या दलीय खेल को कितने अवार्ड दिए जाते हैं? तीन अवार्ड दिए जाते हैं। और दिव्यांग खिलाड़ी को हम एक साल में एक अवार्ड दे सकते हैं, विक्रम अवार्ड। साहसिक खेल के लिए कोई एडवेंचर से संबंधित है तो उसके लिए भी आप एक अवार्ड दे सकते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे छह तीन नौ दस ग्यारह, ठीक है, एक अन्य खेल किसी विशेष खेल में कोई उसका विशेष प्रदर्शन रहा हो खिलाड़ी का, तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं, आप क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, है ना। तो हमसे पूछेगा कि बताएँ 2020 में कुल कितने खिलाड़ियों को विक्रम अवार्ड मिला, तो आंसर क्या करेंगे। फिर पूछेगा कि कुल कितने आवेदन प्राप्त हुए, तो आंसर क्या होगा, ठीक है। और किस खेल में या किस क्षेत्र में कितने कितने अवार्ड देते हैं, तो आप बताएँगे 10 खिलाड़ियों को अवार्ड दिया गया, 95 आवेदन आए, और व्यक्तिगत या इंडिविजुअल प्लेयर होते हैं 6, ठीक है, दलीय टीम होती है छह का हाफ या आधा तीन, इस प्रकार से बाद बाकी दिव्यांग, अन्य खेल और साहसिक खेल सबके लिए दोस्तों एक एक प्लेयर आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, <clears throat> तो आगे क्या पाएँगे आप देखेंगे कि हमने यानी कि 2020 में जो खिलाड़ियों को विक्रम अवार्ड से सम्मानित किया गया उसमें कौन-कौन से प्लेयर शामिल हैं। तो आप यहां से याद रखेंगे, पहला नाम याद रखो विश्वजीत सिंह, इनका संबंध है कैनो स्लॉम से, ठीक है, और कहां से है, होशंगाबाद या नर्मदापुरम, कहां से है, होशंगाबाद या नर्मदापुरम से संबंधित है, ठीक है, नर्मदापुरम से। दूसरी बात याद रखेंगे सुनिधि चौहान, दोस्तों सिंगर नहीं है, ठीक है, ये सिंगर नहीं है, ये शूटर, शूटर है, सिंगर शूटर एक जैसे लग रहा है, ये शूटर है, और ये कहां की है, भोपाल से संबंधित है, ये बात याद रखिएगा। दूसरा निधि नैनहेट, निधि नैनहेट ये कराटे से संबंधित है, बालाघाट की है, कहां की है, बालाघाट से संबंध रखती हैं। फिर याद रखेंगे परदी जोशी, और परदी जोशी घुड़सवारी से संबंधित हैं, हॉर्स राइडिंग घुड़सवारी से संबंधित है, और ये किस जिले की है, इंदौर जिले से संबंध रखती हैं। मंजू बम्बोरिया, मंजू बम्बोरिया, ये बम्बोरिया से बॉक्सिंग याद रखो, मंजू बम्बोरिया और बम्बोरिया से बॉक्सिंग याद रखेंगे, कहां की है, उज्जैन की है, ठीक है। तो ये नाम आपने यहां से याद रखे। कुछ और खिलाड़ियों के नाम है, जैसे आप देखेंगे यहां से याद रखेंगे एकता यादव, क्या नाम याद रखेंगे, एकता यादव। शैलिंग, और शैलिंग तो आपको पता है प्रदेश का पहला स्कूल भोपाल में बनाया गया, तो कहां की है, भोपाल की है। फिर याद रखेंगे विवेक सागर, क्या याद रखेंगे भाई, विवेक सागर, सब दुनिया जानती है, हम जानते हैं विवेक सागर प्रसाद कहां, किस खेल से संबंधित है, हॉकी से, और कहां के हैं, होशंगाबाद या आप बताएंगे नर्मदापुरम, क्या बताएंगे, होशंगाबाद या आपका आंसर होगा नर्मदापुरम से ये संबंध रखते हैं। हर्षवर्धन तोमर, हर्षवर्धन तोमर बास्केटबॉल, और कहां से हैं, ग्वालियर से संबंध रखते हैं, कहां से, किस जिले से संबंधित हैं, ग्वालियर से संबंधित हैं, ये बात याद रखेंगे। पूजा मालवी, मैंने बताया मालवी मलखम, योगेश मालवी, पूजा मालवी। तो अब जरा समझना क्या खेल है, मलखम है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, उज्जैन है। ये बात आपको याद रखना है कि ये आपके राज्य में दिए गए विक्रम अवार्ड हैं। अगला नाम है प्राची, और प्राची है आपकी दिव्यांग खिलाड़ी है, पैरा प्लेयर है, पैरा कैनोइंग से याद रखेंगे, ग्वालियर की ही है। तो याद रखो प्राची जो है या प्राची खिलाड़ी का संबंध जो है किस खेल से है, तो आप बताएँगे पैरा कैनोइंग से संबंधित है, और किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो आंसर कर देंगे ग्वालियर। तो ये दोस्तों आपको कुछ खिलाड़ियों के नाम याद रखने हैं जो हमसे एग्जाम में पूछता है, ठीक है ना। थोड़ा सा आगे बढ़ें, अगली अगली कड़ी की बात करते हैं तो आप यहां से याद रखने वाले एकलव्य पुरस्कार के बारे में। एकलव्य पुरस्कार की जब शुरुआत की बात आती है तो आप याद रखेंगे एकलव्य के साथ विश्वामित्र, विश्वामित्र भी उसी वर्ष शुरू किया गया था। यह पुरस्कार की शुरुआत की गई थी 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में। यह बात हम यहां से याद रखेंगे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अगली बात जरा देखिएगा। अब पूछेगा कि इस पुरस्कार की पुरानी यानी कि पहले पुरस्कार राशि कितनी हुआ करती थी, तो आप बताएंगे पहले इसकी पुरस्कार राशि हुआ करती थी मात्र पचास हजार रुपए। लेकिन वर्तमान के समय में हम देखें, वर्तमान के समय में हम देखें तो आपसे कितनी यहां से धनराशि या पुरस्कार राशि ली जाती है या दी जाती है, ली नहीं जाएगी, दी जाती है, तो आप बताएंगे हमने इसको बढ़ा करके पचास हजार से कितना कर दिया है, एक लाख रुपए कर दिया। क्या? तो आप बताएंगे हमने इसको पचास हजार से बढ़ा करके कितना कर दिया दोस्तों, एक लाख रुपए कर दिया। तो प्रश्न क्या आएगा, एकलव्य पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी, और दूसरी बात पुरानी पुरस्कार राशि पचास हजार, वर्तमान की पुरस्कार राशि एक लाख रुपए। और एक बात इंपॉर्टेंट याद रखना, मैं बार बार कह रहा हूं, यह है कितने वर्ष के उम्र के खिलाड़ियों को दी जाएगी, तो आप पुरस्कार दिया जाएगा, तो आप बताएंगे जिनकी उम्र इक्कीस वर्ष से कम है, कितनी है, इक्कीस वर्ष से कम है, ऐसे खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया जाता है। लेकिन इनकी इक्कीस वर्ष कब पूर्ण हो रही हो, तो आप बताएंगे थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले आप इन खिलाड़ियों को क्या करेंगे, इस पुरस्कार से सम्मानित हम करेंगे। ये बात आप याद रखेंगे। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा कि एकलव्य पुरस्कार की नई उम्र बताओ, तो आप बताएंगे उन्नीस पहले हुआ करती थी, अब नई उम्र क्या बता दी गई है, तो आंसर कर देंगे इक्कीस, इक्कीस वर्ष से कम की आयु। अगला पॉइंट देखेगा, यह पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाएगा, सही बात है, और मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी खिलाड़ी होते हैं उनको ही दिया जाएगा। और किस वर्ग के खिलाड़ी को, तो वर्ग या कैटेगरी कुछ भी हो सकती है दोस्तों, लेकिन हम एक बात याद रखेंगे, जिसने दो साल में लगातार राष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय स्तर पे बेहद शानदार प्रदर्शन किया हो, ऐसे खिलाड़ी को हम क्या करते हैं, एकलव्य पुरस्कार के लिए नॉमिनेट करते हैं या चुनाव करते हैं। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। इनकी उम्र सीमा मैंने बताई इक्कीस वर्ष से कम होनी चाहिए, और कहां तक, इकतीस मार्च तक, ठीक है, इसी हिसाब से गणना होगी। दूसरी बात समझेंगे, जिसने पिछले पांच वर्षों में कम से कम दो बार, पिछले पांच वर्षों में कम से कम दो बार या दो वर्षों तक किसी भी, पांच वर्ष में कम से कम दो बार या लगातार दो वर्ष, जो भी आपको अच्छा लगे कंडीशन याद रख सकते हैं, या लगातार दो वर्षों तक क्या कर रहे हो, नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर बेहतर प्रदर्शन करते होंगे या भाग लिया होगा, तो ऐसे खिलाड़ी को क्या करेंगे, एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। अब पूछेगा मध्य प्रदेश में बताओ कितने खिलाड़ियों को एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दो हज़ार बीस में मध्य प्रदेश में कुल कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया, तो तेरह खिलाड़ी हैं।
अभी आपने विक्रम पुरस्कार में कितने बताए थे, फटाफट कमेंट करो। विक्रम पुरस्कार में, विक्रम पुरस्कार में अभी हाल ही में 2020 में विक्रम पुरस्कार कितने खिलाड़ियों को दिया गया है, फटाफट कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखो जरा इसका, एकलव्य पुरस्कार का एक वर्ष में 15 खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया जा सकता है, लेकिन आपने कितने खिलाड़ियों को दिया है तो आप बताएंगे हमने तेरह खिलाड़ियों को दिया है, लेकिन पूछ ले अधिकतम कितने लोगों को एकलव्य दे सकते हैं, तो आपका आंसर होगा कि सर हम अधिकतम पंद्रह खिलाड़ियों को दे सकते हैं, लेकिन हमने दिया कितने हैं, तेरह खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया, याद रखेंगे। कुल हमारे पास आवेदन कितने प्राप्त हुए थे दोस्तों, एक सौ दस आवेदन प्राप्त हुए थे। उन एक सौ दस खिलाड़ियों में से हमने कितने खिलाड़ी सिलेक्ट किए, मात्र थर्टीन, तेरह खिलाड़ी सिलेक्ट किए। किसके लिए, तो आंसर कर देंगे आप एकलव्य पुरस्कार के लिए। अच्छा, व्यक्तिगत पुरस्कार तो आप वहां पे भी छह खिलाड़ी याद रख, रख रहे थे विक्रम पुरस्कार में। विक्रम पुरस्कार में आपने छह बताए थे, इंडिविजुअल प्लेयर में यहाँ पे नौ हो जाते हैं और दलीय खेल में तीन रहेंगे और बाद बाकी संख्या दोस्तों सेम रहती है विक्रम पुरस्कार में और एकलव्य पुरस्कार में। अंतर कहां है वो समझ लेना। अंतर यहाँ पे व्यक्तिगत पुरस्कार में आएगा, यहाँ पे नौ खिलाड़ी होते हैं, बाद बाकी सब में एक समान रहेगा, दिव्यांग खिलाड़ी एक, साहसिक खिलाड़ी के लिए एक और अन्य गेम या अन्य खेल से संबंधित एक खिलाड़ियों को आप चयनित करेंगे और उनको सम्मानित किया जाएगा। बोलो क्लियर हो पा रही है बात या नहीं? यदि हम लोग थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं तो आप यहां से देखेंगे कि हमारे पास एकलव्य पुरस्कार कौन कौन से खिलाड़ियों को दिए गए। तो आप याद रखेंगे एकलव्य पुरस्कार जो अभी हाल ही में कुछ खिलाड़ियों को दिए गए उनके नाम, एक तो सुषमा वर्मा, सुषमा वर्मा कहां की है? सीहोर की है। सुषमा वर्मा का संबंध किस जिले से है? सीहोर की है। खेल क्या है? तो कैनोइंग याद रखेंगे, यानी कि आप याद रखेंगे सुषमा कहां की है? सीहोर की है। क्या खेलती है? ये कैनोइंग खेलती है, एस एस के सुषमा सीहोर की है, ठीक है। तुषिता सिंह, नाम बढ़िया है, तुषिता सिंह किस खेल से संबंधित है? सॉफ्ट टेनिस। और किस जिले की है? भोपाल की। तुषिता कहां की है? भोपाल की है, याद रखिएगा। स्पर्श खरे वुशु खेल से संबंधित हैं, स्पर्श खरे वुशु खेल से संबंधित हैं और ये किस डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हैं? तो आंसर कर दो जबलपुर से, ठीक है। अर्जुन सिंह घुड़सवारी भोपाल, अर्जुन सिंह घुड़सवारी भोपाल से संबंधित हैं, ये बात याद रखेंगे। अगले खेल या अगले खिलाड़ी की बात करें तो आप यहां से याद रखेंगे सुनील डावर। सुनील डावर, डाबर है तो जो व्यक्ति डाबर च्यवनप्राश खाएगा वो बढ़िया शानदार फिट रहेगा और खूब दौड़ भाग कर सकता है। दौड़ भाग कहां करते हैं? एथलीट में करते हैं, एथलीट एथलेटिक्स में करते हैं, ठीक है। तो आप याद रखेंगे सुनील डावर एथलेटिक्स से संबंधित हैं और कहां के हैं? तो बड़वानी। देखो डाबर में देखेंगे डाबर और बड़वानी का ये तो आपको थोड़ा सा कॉम्बिनेशन लगेगा, हमको थोड़ा सा एक हिंट मिल सकती है। सुनील डावर बड़वानी के हैं जो क्या खेलते हैं? एथलेट एथलेटिक्स से संबंधित हैं, एथलीट हैं।
दूसरा नाम याद रखो गौरांशी शर्मा, ग्वालियर से संबंधित हैं, गौर भोपाल की, सॉरी गौरांशी शर्मा भोपाल से संबंधित हैं। ये दिव्यांग बैडमिंटन प्लेयर हैं या आप कह सकते हैं ये पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं, ठीक है। गौरांशी शर्मा नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाएगा, चर्चा में भी है आजकल में। राम मिलन यादव, राम मिलन यादव याद रखो सेलिंग से संबंधित है और सेलिंग है, लेकिन आंसर भोपाल मत कर देना, ये टीकमगढ़ के हैं। कहां के हैं? टीकमगढ़ के हैं। नाम क्या है? राम मिलन यादव। क्या खेलते हैं? सेलिंग खेल से संबंधित हैं। और दूसरी बात, किस डिस्ट्रिक्ट या किस जिले से हैं, तो टीकमगढ़ आंसर कर देंगे। अंकित शर्मा फेंसिंग तलवारबाजी से संबंधित हैं और ये कहां के हैं? ग्वालियर के हैं। अंकित शर्मा कहां से संबंध रखते हैं? ग्वालियर से संबंध रखते हैं, ये बात याद रखेंगे। आगे चलें, अगले कुछ खिलाड़ियों के नाम आपको याद रखना है, जैसे अनुराधा अहिरवार। अनुराधा अहिरवार तीरंदाजी खेल से संबंध रखती हैं और ये कहां की हैं? तो भोपाल की हैं। तो अनुराधा आर तीरंदाजी से या आर्चरी से जो कहां की हैं? भोपाल की हैं, ठीक है। प्रीति रजक, प्रीति रजक का संबंध है शूटिंग, ठीक है, शूटिंग से संबंधित है, निशानेबाजी से संबंधित है। और ये याद रखेंगे, ये आपकी होशंगाबाद या नर्मदापुरम से है। कहां से? नर्मदापुरम से है। नर्मदापुरम से अभी आपने विवेक सागर प्रसाद को भी पढ़ा था दोस्तों, किसको? विवेक सागर प्रसाद को भी पढ़ा था थोड़ी देर पहले, ठीक है। आप प्रीति रजक को भी याद रखेंगे शूटिंग से। शशांक पटेल, शशांक पटेल जो है ये ताइक्वांडो खेल से संबंधित है, ताइक्वांडो खेल से संबंधित है। कहाँ के हैं? भोपाल की। तो शशांक पटेल कहाँ के हैं? भोपाल के हैं। क्या खेलते हैं? ताइक्वांडो खेल से संबंधित हैं। साधना सेंगर इंपोर्टेंट नाम रहेगा, पूछा जाएगा, हॉकी में है और होशंगाबाद में है। देखो अगला नाम आ गया। और आप याद रखेंगे आपके नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट से दो खिलाड़ियों को चयन किया गया है, एक खिलाड़ी जो आपके हॉकी से संबंधित विवेक प्रसाद है और एक अगली महिला खिलाड़ी जिनका संबंध किसका, साधना सेंगर आपका हॉकी से है। ये बात याद रखेंगे कौन कौन से खिलाड़ी किस जिले से संबंध रखते हैं और उनका क्या खेल है। दोस्तों ऐसे प्रश्न हमारे एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं। अगला नाम है ध्रुवराज कुर्रे। तो ध्रुवराज कुर्रे जो हैं ये पावर लिफ्टिंग यानी कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है, पावर लिफ्टिंग याद रखेंगे, और ये भोपाल के हैं। ध्रुवराज कुर्रे पावर लिफ्टिंग से संबंधित हैं, कौन से जिले के हैं? तो आंसर करते हैं ये भोपाल जिले से संबंध रखते हैं। इसके बाद जो अगला पुरस्कार आएगा ना दोस्तों, वो कौन सा? विश्वामित्र। अब विश्वामित्र पुरस्कार किसको दिया जाएगा? तो आप बताएंगे एकलव्य पुरस्कार दिया गया हो जिसे, या जिसे विक्रम पुरस्कार मिला हो। तो विक्रम जीतने वाला, एकलव्य जीतने वाला, इन दोनों खिलाड़ियों ने कहीं ना कहीं किसी ना किसी से ट्रेनिंग ली होगी। तो जिससे ट्रेनिंग ली है या जिसने ट्रेनिंग दी है, जिससे ट्रेनिंग ली है या जिसको ट्रेनिंग दी है वो कौन है? तो ट्रेनिंग देने वाले कोच होते हैं, प्रशिक्षक होते हैं, गुरु कह सकते हैं। तो खेलों में ट्रेनिंग देने वाले कोच को आप एक पुरस्कार से मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा सम्मानित किया जाता है, नाम है उनका विश्वामित्र पुरस्कार। अब देखो शुरुआत कब होती है, अभी आपको बताया था 1994 में।
तो आंसर क्या कर देंगे? शुरुआत होगी उन्नीस सौ चौरानवे में, ये बात आप यहाँ से याद रखेंगे। ये पुरस्कार ऐसे प्रशिक्षकों को दिया जाता है, मतलब ऐसे कोच, ऐसे नहीं कि हर किसी कोच को दे दें, तो ऐसे कोच जिनके शिष्यों ने कम से कम, कम से कम, कम से कम दो गोल्ड मेडल जीते हो, दो गोल्ड या चार सिल्वर या छह कांस्य पदक जीते हो। कैसे याद रखेंगे? दो तो गोल्ड हो गए, दो गोल्ड, चार सिल्वर और छह ब्रॉन्ज मेडल जीते हो, तो ऐसे कोच को आप क्या कर सकते हैं? तो ऐसे कोच को आप विश्वामित्र पुरस्कार से सम्मानित कर सकते हैं, है ना। ये बात आप यहां से याद रखेंगे। अब जरा देखो, इसके पहले पुरस्कार राशि कितनी थी? एक लाख रुपए थी। हाल ही में सभी पुरस्कारों की धनराशि दोस्तों डबल कर दी गई है, जिनकी पचास हजार थी उनकी एक लाख कर दी गई है, जिनकी एक लाख थी उनकी बढ़ा करके दो लाख कर दी गई है। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। तो अब जरा समझना, इनकी पुरस्कार राशि कितनी है? एक लाख रुपए पहले हुआ करती थी, लेकिन वर्तमान में इनकी धनराशि पूछेगा तो आंसर क्या कर देंगे? दो लाख रुपए कर देंगे। ये हमें यहां से याद रखना है। आगे बढ़े, थोड़ा सा आप यहां से इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि किसी भी खिलाड़ी के द्वारा, किसी भी खिलाड़ी के द्वारा यदि वह किसी भी खिलाड़ी के द्वारा यदि वह राष्ट्रीय व अंतरराष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय व अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कुछ बेहतर प्रदर्शन करे तो उनके कोच को, उनके प्रशिक्षक को क्या कर सकते हैं आप? मेडल दे सकते हैं। जैसे दो गोल्ड जीत ले, ठीक है, या अभी मैंने बताया कि आप याद रखेंगे चार सिल्वर या रजत पदक जीत ले और कम से कम छह कांस्य या ब्रॉन्ज पदक जीते, तो ऐसे खिलाड़ियों को, ऐसे खिलाड़ियों के कोच को या प्रशिक्षक को आप क्या कर सकते हैं? विश्वामित्र पुरस्कार से सम्मानित कर सकते हैं। ये बात हम यहां से याद रखेंगे जो हमारे लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। ठीक है, थोड़े सी आगे की बात करें, एक बात और यहां से याद रखिएगा, आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है कि एक वर्ष में तीन कोच को ही यह पुरस्कार दिया जाएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। क्या कि एक वर्ष में, एक ही साल में या एक वर्ष में, एक वर्ष में कितने प्रशिक्षकों को यह पुरस्कार दिया जाता है? तो आंसर कर देंगे तीन। दोस्तों ये इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में बनेंगे। कुल विक्रम पुरस्कार में पूछ सकता है, कुल एकलव्य में पूछ सकता है, कुल आपसे विश्वामित्र में पूछ सकता है। ये सारी बातें हमें याद रखना है, आपके एग्जाम में आएंगी ही आएंगी। ठीक है, चलेगा, देखते हैं भाई कौन कौन से कोच हैं जिनको हाल ही में सम्मानित किया गया है। तो 2020 में तीन कोच को यह या प्रशिक्षकों को यह पुरस्कार दिया गया है, ये बात हम यहां से याद रखेंगे। चलेगा, अब जरा देखते हैं, एक नाम याद रखो वीरेंद्र व्यास, इनका संबंध किससे? पैरा स्विमिंग है, ठीक है, और आपका एथलेटिक्स है, ठीक है, और ये कहां के हैं? ग्वालियर से संबंध रखते हैं, ग्वालियर जिले के। रिचपाल सिंह सलारिया, रिचपाल सिंह सलारिया ये तीरंदाजी आर्चरी से संबंधित हैं, इनका संबंध जबलपुर से है, क्योंकि आपको पता है तीरंदाजी यानी कि तीरंदाजी एकेडमी कहां है? जबलपुर में है, ठीक है। अब देखो डॉक्टर हबीब हसन, इनका संबंध हॉकी से है, हबीब हसन हॉकी, ठीक है, और ये कहां के हैं? ये भोपाल के हैं। हबीबगंज रेलवे स्टेशन कहां है? भोपाल में है। और हासे हबीब हासे हॉकी और हबीबगंज रेलवे स्टेशन कहां है? भोपाल में है। तो ऐसे आप याद रखेंगे आपके वीरेंद्र व्यास जिनका संबंध पैरा स्विमिंग या एथलेटिक्स से है और ये ग्वालियर जिले से संबंध रखते हैं। आपके रिचपाल सिंह ये आर्चरी या तीरंदाजी से संबंध रखते हैं और तीरंदाजी एकेडमी कहाँ है? जबलपुर में है, ऐसे याद रखो। हबीब हसन हासे, हबीब हासे हॉकी और हबीबगंज रेलवे स्टेशन कहाँ है? तो आंसर कर दो भोपाल में है। तो इस तरह से आप तीन कोच 2020 के याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे की बात करो, अगला देखेंगे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। खेलों में एक पुरस्कार और दिया जाएगा, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। यह हम कहां और किसे देंगे? तो ये मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा ही दिया जाता है। प्रश्न पूछता है कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो 2002 से हुई थी। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? 2002 में हुई थी। ये बात हम यहां से याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेगा। अब जरा समझिएगा, हमसे कभी पूछ ले कि बताओ इस पुरस्कार की धनराशि कितनी, तो एक लाख रुपए बताएंगे। लेकिन अब जरा समझना कि वर्तमान में कितनी हो चुकी है, तो आप याद रखेंगे वर्तमान में जो पुरस्कार धनराशि जो है वो एक लाख रुपए है, ठीक है। पचास हजार हुआ करती थी, आज कितनी है? तो आप बताएंगे एक लाख रुपए। अब देखो वर्तमान में जो पुरस्कार दिए गए वो कौन-कौन से खिलाड़ियों को दिए गए, तो आप बताएंगे। आप ये नाम दोस्तों याद रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है, नाम है अभय छजलानी। ये मध्य प्रदेश के पत्रकार रहे हैं और इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया, ये बात हम यहां से याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, और इनका एक संबंध और याद रखो, इनका संबंध और याद रखो, ये पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं इंदौर टेबल टेनिस संघ के। अब एक बात और समझना कि अभय छजलानी के नाम पर ही एक स्टेडियम का नाम रखा गया, खेल प्रसाल। एक स्टेडियम का नाम रखा गया खेल प्रसाल, और खेल प्रसाल कहां है हम सब जानते हैं, तो आंसर कर देंगे ये इंदौर में है। कहां पे है? इंदौर में है। अब जरा समझना, इन्हीं के नाम पर, श्री अभय छजलानी के नाम पर ही क्या किया गया, इस स्टेडियम का नामकरण किया गया, क्योंकि बताया जाता है इस पूरे स्टेडियम की जो रूपरेखा तैयार की गई थी वो इन्हीं के द्वारा तैयार की गई थी, अभय छजलानी जी के द्वारा। तो अब आगे चल करके इस स्टेडियम के नाम में उनका नाम जोड़ दिया गया, तब से ये नाम बन गया अभय खेल प्रसाल। क्या नाम बन गया? अभय खेल प्रसाल नाम बना। तो ये बात याद रखिएगा, पद्मश्री से सम्मानित है, ठीक है, अभय छजलानी, तो ये नाम याद रखेंगे, ठीक है। अब बात ये आती है कि साहब हम किस व्यक्ति को यह पुरस्कार दे सकते हैं, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। तो आप बताएंगे ऐसा व्यक्ति या ऐसा खिलाड़ी जिसने लगभग पंद्रह वर्षों से अधिक खेल या किसी खेल क्षेत्र में अपना इतना लंबा समय दिया हो, ऐसे व्यक्तियों को आप इस पुरस्कार से क्या करते हैं, सम्मानित करते हैं, ये बात याद रखेंगे। तो लगातार पंद्रह वर्षों तक किसी भी खेल में आप योगदान देते हैं तो आपको सरकार के द्वारा यानी कि राज्य सरकार के द्वारा इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। अब इसी खेल का नया नाम कभी पूछता है क्या है, तो आप बताएंगे captain Roop Singh life time achievement पुरस्कार कर दिया गया है। कभी पूछे कि बताइएगा लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार का नया नाम क्या है, तो आंसर क्या कर देंगे, आंसर करेंगे captain Roop Singh life time achievement पुरस्कार। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। अब एक अब पूछेगा कि बताइएगा एक वर्ष में कितने ऐसे खिलाड़ियों का चयन कर सकते हैं? तो एक ही नाम, अभी आपने कितने नाम पढ़े थे? एक नाम पढ़ा था, नाम क्या था? श्री अजय छजलानी जी। ठीक है, तो आप बस यही बात याद रखेंगे कि इसमें एक ही खिलाड़ी का चयन किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। कुल आवेदन कितने आए थे, कुल एप्लीकेशन कितने आए थे, कितने लोग चाह रहे थे कि हमको इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाए? 21 लोग चाह रहे थे, 21 लोग चाह रहे थे, लेकिन मिला किसको? एक ही व्यक्ति को। नाम क्या है? अभय छजलानी, है ना। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखें प्रभास जोशी पुरस्कार। आपको पता है प्रभास जोशी पुरस्कार की शुरुआत 2013 में हुई है। कहां पे? 13 में हुई है। इसका संबंध किस खेल से है? तो आंसर कर देंगे मलखम्ब से संबंध रखता है यह पुरस्कार। 2013 में शुरुआत हुई। और वर्तमान में धनराशि पूछेगा ना, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, 2 लाख रुपए है। ये सभी धनराशि याद रखेंगे क्योंकि हाल ही में सब में बदलाव हुआ है, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब देखो 2020 में पुरस्कार जो दिया गया है प्रभास, ये वैसे मैंने पढ़ा दिया है प्रभास जोशी पुरस्कार, फटाफट कमेंट करके बताओ, वैसे मैंने पढ़ा दिया है, आप लोगों को याद होना चाहिए। ठीक है, तो आप यहाँ पे दोस्तों आंसर करेंगे, इनका नाम है वैष्णवी कहार। क्या नाम है इनका? वैष्णवी कहार। और ये कहां की रहने वाली है? अब मलखम्ब की खिलाड़ी हैं तो स्वाभाविक सी बात है उज्जैन से ही ज्यादातर खिलाड़ी निकलेंगे। तो वैष्णवी कहार जिनका संबंध मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले से है और क्या खेलती हैं, तो आंसर कर दो मलखम्ब खेल से संबंधित हैं, जिनको 2020 में प्रभास जोशी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बोलो क्लियर हो पाई बात या नहीं? क्लियर हो गई? <clears throat> चलें, अब देखो दोस्तों, आपको यहां तक तो आपके सभी महत्वपूर्ण खेल पुरस्कार की बात हो चुकी है कंप्लीट। इनको आप थोड़ी सी हिस्ट्री और प्लस करंट दोनों को एक साथ पढ़ा दिया गया है। ठीक है, अब इसके आगे की चर्चा हम लोग करेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।